आवेगा ऐसा कभी ना कभी सैयम पाएंगे हम भी कभी ना कभी जिन्हों ने अपने प्रबल पुरशार्थ के द्वारा मोक्षधाम को अपलब्द कर लिया उन सभी अनंत अनंत सिद्धात्माओं की परम पावंसी चर्णूमी हमारी वंदने परम उपकारे लाखों परिवारों को वीतराग परमात्मा का मार्ग प्रधान करने वाले दादा गुरुदेव श्री जिनदत्त सूरी आधिचारों ही दादा गुरुदेवों के सिचर्णूमी हमारी वंदने परम पुज्य गुरुदेव प्रज्यापुरुष आचार्य भगवन्त स्री मज्यनकांति सागर सूरी स्वरजी मारा साथ के सिचर्णूमी हमारी वंदने परवादी राज परिशन महापर्व के सात्वे मंगल प्रभात में आज हमने अपने रिदे को समर्पित किया है च्छ दिन बीट गए हैं पता भी नहीं चला लगता था जैसे कल या परसों ही तो परिशन महापर्व प्रारंब हुए है और मन नहीं करता कि परवादी राज परिशन की ये दिन पूरे भी हो कल संबत्सरी महापर्व होगा परसों पारने होंगे और उसके बाद एक-एक करके जिस गती से आये थे उससे चार गुनी गती से वापस लोड़ जाएंगे पता नहीं आपको सिद्धा चल की और यहां के परवादी जान परिशन की और हमारी कितनी याद आएगी लेकिन हमको तो आपकी बहुत याद आएगी क्योंकि कल के बाद फिर प्रवचन के से सनाएंगे फिर यह वातावरन यह धर्मसभा यह विशाल पांडाल भरा हुआ चलो पूरी नहीं तो कुछ लोगों को तो थोड़ी बहुत तो हमारी याद आएगी आएगी की नहीं आएगी जिनको याद आए वो परसों गर जाकर तरसों वापस चले आना और जब आना ही है तो जाना ही किसलिए आप चले आना हमारी द्वार पर हमारे दर्वाजे आप के लिए 24 घंटे खुले रहेंगे क्योंकि यही सच्चा सरना है सच्चा आश्रे स्थल तो यही है जहां आपको ग्यान मिले और जहां ग्यान के परिणाम स्वरूप प्रेम मिले बक्ती मिले परवादी राज पर्यूशन महापर्व के च्छ दिन पूरे हुए आँ साथवा दिन और कल समबसरी महापर्व च्छ दिन की तैयारिया कैसे बीते यह च्छ दिन किन भावों में बीते तब हमने यताशक्ति किया लेकिन भावनों का उल्लास तो वर्दमान होना चाहिए कल सिखर पर स्वर्ण कलश का आरोण होगा और द्वजा चड़िक मंदिर पूर्णता को प्राप्प होगा यह साधना का मंदिर यह आराधना का मंदिर इसे कल पूर्ण करना है लेकिन अधिकारी कौन होगा जो अपने इस मंदिर पर आराधना की मंदिर पर स्वर्ण कलश चड़ाएगा वजा लेराएगा कल सुबै ठीक साड़े च्छ बजे मूल बार्षव सूत्र का स्रवन करके हम अपने जीवन को धन्य करेंगे बर्मात्मा की मूल वानी सुनेंगे एक एक अक्षर में उर्जा से परिपूर्ण शक्ति से परिपूर्ण जिसमें मंत्रों का जरना बैता है ऐसी वानी हम सुनेंगे एकाग्र होकर मौन के साथ और परम परम स्रद्धा के साथ बाकी दिनों में तो हो सकता है कि हम थोड़ी देर बाद आएं और पहले चले गए कोई दस मिनट बाद कोई ग्यारा मिनट बाद कोई बीस मिनट बाद आए चले गए बाकी दिनों में तो हो सकता है कि हम बैठे रहे नींद ली और माला फिर ली या योहीं बैठे रहे जब कियां ली किताबें पड़ी बातें की लेकिन कल का दिन तो बड़ा मेत तपोन है वो बार्सा सुत्र हम सुनेंगे जिस बार्सा सुत्र की विवेचना इन पांच दिनों में हम सुन रहे है परमात्मा की मूलवानी उसकी महिमा भी कल सुनेंगे क्योंकि सास्त्रों का वेधान है ये कल्प सुत्र जो दशासुतिसकंद का हिस्सा है ये कालिक सुत्र है और कालिक सुत्र होने के कारण से दिन के प्रथम प्रहर में ही सुना जा सकता है दिन का दूसरा और तीसरा प्रहर इन सुत्रों के लिए नहीं है प्रत्म प्रहर के बाद इसे नहीं पड़ा जा सकता और प्रत्म प्रहर का अर्थ होता है साड़े नौ बजे तक उसके बाद नहीं कल नौ बजे तक बार सा सुत्र पूर्ण करना है और फिर हम जाएंगे प्रमात्मा के दर्षन करने के लिए चैत्य परिपाटी में हलके होकर यहां हम उर्जा ग्रहन करेंगे मूल कल्प सुत्र स्रवन के और उसके बाद मंदिलों के दर्षन कर अपने रिदे में परम धन्यता का अनुभाव करेंगे लेकिन वजा रोहन तो शाम को होगा जब हम संबत स्री का महा प्रतिक कर्मन करेंगे केवल आसन ले आना मुपत्ति ले लेना चरवला ले लेना सामाइक ले लेना कपड़े बदल देना यहीं प्रतिक कर्मन नहीं है थोड़ा समझ कर करना है क्योंकि समझेंगे तभी तो संबलेंगे समझें भी ना कोई संबल कैसे सकता है और हमें संबलना है हमने संकल्प किया है और यही तो कल्प सुत्र सुनने का सहार है यदि कल्प सुत्र सुनने के बाद भी परवादी राज परिशन महापर्व की आराधना करने के बाद भी यदि हम अपने जीवन में, जीवन की वैवस्थाओं में, जीवन के खानपान में, जीवन के हराचरण में बोलने में चालने में भाशा में वो भाव प्रकट नहीं हुआ कल हमने पर्मत्म महावीर का जीवन सुना था एक विचार तो सब के मन में आना चाहिए कि पर्मत्म महावीर का जो पहला भव था पर्मत्म महावीर का पहला भव तो हमारे जैसा ही था हम भी तो वेसे ही है जब पर्मत्म महावीर वो नेसार वर्दमान बन सकता है तो हम महावीर क्यों नहीं बन सकते लेकिन रुची चाहिए वो भाव चाहिए तीन बातों को समझना है नमबर एक नमस्कार करना मुश्किल जुकने का भाव हर व्यक्ति की रिदे में बहुत जल्दी से पैदा नहीं हो पाता थोड़ी अकड रहती है मैं कैसे जुकूं माता पिता को नमस्कार करना व्यक्ति के लिए आसान हो सकता है लेकिन लोगों के सामने माता पिता को नमस्कार करना थोड़ा मुश्किल मालुम पड़ता है अकेले में आसान हो सकता है लोगों के सामने कैसे चुकूँ फिर भी नमस्कार करना आसान मगर गुनवान व्यक्ति को नमस्कार करना और मुश्किल एक सत्रादीश व्यक्ति को नमस्कार करना आसान है एक गनवान व्यक्ति को नमस्कार करना आसान है एक दुनिया में प्रसिद्ध कोई व्यक्ती हो और उसे नमस्कार करना आसान है कोई पद पर बैठा हो और उसमें भी कोई सरकारी पद पर बैठा हो तो उसे नमस्कार करना आसान है हलांकि उन्हें वाला नमस्कार केबल दर्वे नमस्कार ही होता है फिर भी उन्हें नमस्कार करना आसान है मगर गुणवान व्यक्ति को नमस्कार करना थोड़ा मुश्किल है नमबर एक नमसकार करना मुश्किल मगर फिर भी आसान नमबर दो गुनवान व्यक्ति को नमसकार करना और मुश्किल नमबर तीन गुनवान व्यक्ति को भी नमसकार करना आसान लेकिन गुन प्राप्ति के लिए गुनवान व्यक्ति को नमसकार करना मुश्किल लक्ष क्या है हमारा आप वंदना करते हैं हमें सुबई सुबई बंदना करते हैं गीत गाते हैं और अतीश युक्ति से परिकून गीत भी बड़े आराम से गा लेते हैं उस गीत में हम तो अपना बविश्य तलासते हैं अभी जैसे गीत गया था दर्ती के बगवान तो मैं तो सोच रहाता कि चलो ये मेरे लिए उनकी प्रार्थना है कि आप ऐसा चारित्र पालें ये किवल गीत की पंक्ती नहीं है बलकि उस गीत की पंक्ती में आप सब की प्रार्थना है प्रार्थना ही नहीं बलकि आपका आद आदेश में विन्य है और आदेश इन शब्दों में हैं जो छिपा हुआ है जो भजन में नहीं लिखा है आदेश इन शब्दों में हैं कि आप ऐसा चारित्र पालें और ऐसी साधना करें कि आप भगवान बन जाएं इन शब्दों में हम अपना बविश्य तरास्ते हैं और निर्मान करने का रिदे में भाव भी रहता है और इसलिए तो साधूब नहीं हम साधूब नहीं इसलिए है कि हम सिद्ध हो जाएं और सिद्ध होना ही तो भगवान होना है गुरु बगवन्तों को आप बंदना करते हैं बंदना करने का लक्षे क्या है उद्धिश्य क्या है कभी आपने विचार किया कि मैं जो बंदना करता हूँ वो क्यों बंदना करता हूँ बंदना इसलिए कि जाती है कि जो हमारे पास है जो आपके पास में नहीं है वो हमारे पास में वो आपको दिखाई देता है इसलिए आप बंदना करते हैं जो आपके पास में नहीं है और जो हमारे पास में है क्या है ऐसा क्या है ऐसा जो आपके पास में नहीं है और जो हमारे पास में है लेकिन असल में वंदना केवल इसलिए नहीं कि जाती है कि जो हमारे पास में नहीं है वो आपके पास में है वो हमें मिले इसलिए वंदना कि जाते हैं किसे चाहिए जो आपके पास में है हमारे पास में नहीं है और जो आपके पास में है वो हमें चाहिए असलिए जीवन का यदि विकास करना है तो तीन शब्दों को अपने रिदें में सदा सदा धारन करें नंबर एक संग्रह नंबर एक ग्रहन ग्रहन करना उनके सद्गुनों को ग्रहन करना सदा सदा अपने दर्वाजे खुले रखो आलांकि ग्रहन करने में यह भेद करना बहुत जरूरी है कि ग्रहन मुझे क्या करना है और सबसे बड़ी मुसीबत तो ये है कि दुर गुणों का ग्रहन बहुत जल्दी हो जाता है सद गुणों के ग्रहन में समय लगता है दुर गुणों का ग्रहन अनायास हो जाता है सद गुनों के ग्रहन में पुरुशार्त करना होता है एक बच्चा रहता हो अपने मकान में दाई और भी मकान हो, बाई और भी मकान हो बीच में रहता हो दाई और के मकान में अच्छा परिवार है जहां नम्रता की बाशा है जा विने की बाशा है जहां संसकारों की भाषा है जहां माता-पिता का विने किया जाता है जहां बच्चों पर वादसली उंडिला जाता है जहां सुबह सामाई की जाती है जहां परमत्मा की पूजा की जाती है जहां परमत्मा की बक्ती होती जहां परस्वर बाशा के प्रयोग में भी उदारता है स्रिष्टता है उच्चता है बाशा की उंचाई है जी कारे से बात की जाती है नाम के आगे श्री और बाद में जी लगाया जाता है जहां भासा में मीठास है जहां मादूरिता है दाई और का मकान ऐसा है जहां एक ऐसा परिवार रहता है जो परिवार वीतराक परमातमा कानुए यह जिनोंने धर्म को समझा है और बाई और मकान में एक ऐसा परिवार रहता है सुबह जिनका प्रारंब गालियों से होता है और शाम मारपीट से जिनका दिन पूरा होता है गालियां हैं गंदी गालियां है कोई सुने तो शर्म से माथा जुग जाएं ऐसी गालियां है तीखे शब्दों का प्रयोग कटुता है दिन बर लड़ाई जगडा है है पत्नी पती से सासू बहु से लड़ती है बहु सासू से बहन भाई माता पुत्र पुत्र-पिता सभी केबल लड़ना केबल लड़ना दो परिवार उन दो परिवारों के बीच में एक परिवार इधर रात है बाईयों और दाईयों और दिन हैं दाईयों और संस्कारों की रोश्णी है और बाईयों और नरक का अंधेरा कशाय का वातमरन बीच में एक परिवार रहता है क्या सीखेगा वो जल्दी दाईयों और वाले संस्कार जल्दी सीखेगा या बाईयों और वाले गालियां जल्दी सीखेगा जल्दी क्या सीखेगा अनुभवाप लोगों का है बहुत जल्दी अनुमान लगा सकते हैं कि गालियां बहुत जल्दी बचा सीख लेता है गालियां सीखनी आसान है ग्रहन करने में विवेक की जरुवत है क्या ग्रहन करते हैं हम लेकिन सद्गुनों को ग्रहन करने के लिए सदा सदा तैयार रहो अपने अहंकार को बीच में ना आने दो इगो न रखो ग्रहन करो गुरु बगवंत पदा रहे हैं सादू साद्वी जी बगवंत पदा रहे हैं उनके प्रवचनों से, उनके आचरन से, उनके उपदेशों से, धर्म ग्रहन करो, सद्धुन ग्रहन करो, ग्रहन करने का भाव अपने अंतर में होना चाहिए, नमबर दो संग्रह करो, वजएे ठेल झनके अचरन से, एक झ हॉए जाचदों से, जब तक्तरॉ वक हमरे फिशों से, उल्डर हा में होना चाहिए, टिसका करो, चल्रहन करो ट।।